नमस्कार मैं हूनी रजकुमार और आप देख रहे हैं मी मीडिया नियूज वक्त हो गया है आज के ताजातरीन ख़बरों का दिल्ली की एनाईय अदालत ने भारत के खिलाफ युद्ध छेरने की अपराधिक साजिस में सामिल होने और परतिबंधित आतंकी संगठन का सदस्य होने से संबंधित मामले में इंडियन मुझाहिद के चार आतंकियों को दोसी करार दिया है जिसे आज सजा सुनाई जाएगी आज खेला जाएगा भारत वेस्ट इंडीज का पहला टेस्ट मैच बता दें कि टीम इंडिया इस समय वेस्ट इंडीज के दोरे पर है जहां भारतिय टीम मेजवान के खिलाफ दो टेस्ट मैच एक वन डे और पांच टी ट्वेंटी मैचों की सिरीज खेलेगी गाजिपूर से बसपा के पुर्वसांसद अफजाल अंसारी की सजा के खिलाफ दायर याचिका पर आज सुनवाई होनी थी जिसे टाल दिया गया है राज सरकार के अपर महाधिवक्ता के अनरोध पर गोट ने सुनवाई को टाली है यूपी के सियम योगी आधितनात की अध्यक्स्ता में केविनेट की पैठक होई जिसमें कई फैसले लिये गए जहां मंत्री परिशद ने दो आठ सो मेगावाट ओबरा द ताप्ये परियोजिना की अस्थापना एंटी पीसी और उत्तर पर्देश राज विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेट के प्रस्ताव को अनुमगदित किया बिहार विधान सभा में चल रहे मांसुन सत्र में जवर्तार हंगामा हुआ जहां सदन को अस्थगित करना परा सदन में कुर्सी भी फेकी गई और हंगामा इतना वर गया कि सदन को अस्थगित करना परा बता दे कि बीजेपी ने सदन में तेजस्वी यादव के खिलाफ नारेवाजी की और इस्तिफेकी मांग की दिल्ली की सराव नीती घोटाला मामले में गिरफ्तार तिनेस अरोरा को रौजबन्यो कोर्ट में पेस किया गया जहां कोर्ट ने ईबी की दलील सुनने के बाद अरोरा को छेह दिन की ईबी हिरासत बढ़ा दी अन्य राष्टिय दलों के तर्ज पर आमादी पार्टी भी पंजाब और हर्याना की राजदहानी चंडीगर में अपना कार्याले खोलना चाहती है इसके लिए पार्टी संगठन ने पंजाब के राजपाल कम चंडीगर के प्रसासक बनबारी लाल प्रोहित से जगह मांगा है लेकिन आमादी पार्टी का आरोप है कि राजपाल उनके आवेदन पर गौर नहीं फर्मा रहे है दोस्तों आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाइक और कमेंट कर दीजे क्योंकि कब से मैं आपके लाइक और कमेंट का इंचार कर रहा हूँ और जैसे ही आपका लाइक आएगा हम खुस हो जाएंगे और जैसा कि आप सभी को पता है कि कमेंट करने वाले लोगों के नाम इस न्यूज के लाश्ट में बताते हैं इसलिए इस न्यूज को लाश्ट तक जरूर देखिए इस रो ने चंद्रियान थ्रीका किया लाउंच रिहलसल 14 जुलाई को स्री हरी कोटा से किया जाएगा प्रफशेपन आज हो सकता है मोदी सरकार के मंत्री मंदल का विस्तार जहां केंद्रिय मंत्री प्यूस गोयल निर्मला सितारमन कॉंग्रेस पार्टी द्वारा प्रस्तावित राहुल गांधी के समर्थन में आज का देश व्यापी मौन सत्याकरह अस्त्रगित कर दिया गया है इसे अब 15 जुलाई को किया जाएगा जिसको लेकर कॉंग्रेस पार्टी द्वारा खास तैयारी की गई है 36 गर सरकार आज अपने केविनेट की महत्पुन बैठक बुलाई है जिसमें कई महत्पुन निर्ने लिये जा सकते हैं जिसमें टिप्टिसियम, टीयस, सिंग्दे भी सामिल होंगे जारखन तोरे पर राची पहुंची नीती आयोग की आठ सदस्य टीम आज मुकमंत्री हेमन सौरेन के साथ करेगी समिक्षा बैठक जिसके बाद कई निर्ने लिये जाएंगे मदपर्देश के पुर्व केविनेट मंत्री और कॉंगेस के कतावर नेता सज्जन सिंग बर्माने मदपर्देश विधान सभा के मांसूल सत्र की सुरुवात में पर्देश की सिवराज सरकार पर जम कर निशाना साधा द्वर्मा ने विधान सभा में एक साल की अभ्धी में एक लाख नौक्री दिये जाने की मुखमंत्री सिवराज सिंग चौहान की घोसना पर सवाल उठाये और सरकार से जबाब मांगा हिमाचल परदेश के सियम सुखविंदर सिंग सुखवु ने बार परभावित तीन जिलों का हवाई सरवेक्षन किया वही मंडी के पंडोह में BBMB और जिला प्रसासन के खिलाफ नारेवाजी की प्रभावितों का आरोप है कि BBMB प्रबंधन द्वारा बिना सुखना के भारी मातरा में उनकी जमीन पर पानी छोड़ दिया जिससे उनके घर और जमीन जलमगन हो गए इसलिए BBMB प्रसासन उनके नुकसान की भरपाई करे जम्मू कस्मीर में सक्रिय प्रतिबंधित पाकिस्तानी समर्थक संगर्षनों की नई उभर्थी साखाओं पर कारवाई करते हुए राष्टिय जाच अजनसी एन आईये ने दक्षिन कस्मीर में पाँच अस्थानों पर छापे मारी की हर्याना के करनाल में आईजित रवी दासिया समाज के सम्मेलन में पहुँचे कॉंग्रे सध्यक्ष उध्यवान जहां उन्होंने मौजुदा सरकार पर जमकर निसाना साधा और महंगाई विरोजगारी भरष्टाचार के मुद्दे पर मनोहर लाल खटर सरकार को घेरा उत्राखंड के परवतिये छेत्र में सरकों के लिए नाशूर बन चुके क्रॉनिकल लेंड स्लाइड जॉन के उपचार की दिसा में धामी सरकार ने बड़ा कदम उठाया है जहां पायो इंजिनियरिंग तकनीक का परियोग करते हुए ऐसे भुस्कलन छेत्र का ग्रीन टेक परवतिये जीलों में 23 प्रॉनिकल लेंड स्लाइड जॉन को चिन्हित किया गया है जारखंड के पुर्मुक मंत्री और बीजेपी के परदे सद्धक्ष बाबूलाल मरांडी ने नई दिली में केंद्रे ग्रहमंत्री अमिस साह से मुलाकात की और राज्य के राजनितिक प् पुमल हुपेंडी ने कहा कि धान के कटोरे के रूप में प्रसिद्ध 36 राज में किसान प्रेसान है जहां कॉंग्रेस और बीजेपी दोनों को ही चुनाव के समय ही किसान याद आती है बीजेपी ने पश्चिम मंगाल से अनन्त महराज को राजसभा चुनाव के लिए उमेदवार बनाया जहां अनन्त महराज ग्रेटर भूज बिहार आंदोलन के परमुख रहे हैं बता दें कि दस राजसभा सीटों के लिए 24 जुलाई को मतदान होना है महराज के डिप्रिसियम देवेंड फरनविस ने सिवसेना उधब गुटके परमुख पर पलटबार किया उन्होंने कहा मुझे लगता है कि मेरे पुराने दोस्त और आज कल के राजनेतिक पर्तिपंदी उधब ठाकरे को मनोचिकित सक्की जुरत है गरीबों के लिए मुफ्त इलाज के लिए केंद्र की आयस्मान योजना में पर्धान मंत्री नरेंद मोदी के गुरह राज गुजराज सरकार ने आयस्मान कार की लाव की सीमा में भीजाफा किया है जहां गुज़राज सरकार ने प्रावधान किया है कि अब गरीबों को 5 लाख के अस्थान पर 10 लाख तक का इलाज मुप्त में होगा राज्थान भरस्टाचार निरोधक ब्यूरो के महानिदेशक सवाई सिंग गोदारा ने भरस्टाचार से जुरे कारवाईयों को लेकर उदयपूर संभाग के अधिकारियों की पैठक ली जहां पैठक में उन्होंने भरस्टाचार के बारे में कई बातने सामने रखी तो ये थी आज की ताजातरीन खबरें ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब किजे नोटिकेशन बेल को दबाईए वीडियो को लाइक किजे और ज्यादा ज्यादा सेर किजे ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट